जगरनाथ धाम में आप सबका स्वागत है दोस्तों जगरनाथ धाम पुरिशा के पुरी शहर में है तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप जगरनाथ धाम तक कैसे पहुं सकते हैं बस से ट्रेन से या बाई एर आप जगरनाथ धाम कैसे पहुं सकते हैं जगरन दिर में दरसंग करने कम जाना है और आपको कौन-कौन से चीजों का दिहान रखना है और पूरी के अंदर कौन-कौन से बीच है जहां आप खूम सकते हों तो हम आपको बीच के सबहे नजारे दिखाएंगे और बीच का नाइट वीव भी आपको हम दिखाएंगे साथ में पूरी के साइट सीन देखने के लिए टूर पैकेज की बुकिंग होती है तो इस वीडियो में हम उस टूर पैकेज की भी बात करेंगे वे सारे साइट सीन आपको हम दिखाएंगे तो दोस्तों अगर आप जगरनाथ धाम के लिए आ रहे हैं तो गुवाइल को रख दिए शाइड में और ये वीडियो आप आँ तक जरूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आप कुछ जगरनाथ धाम की यात्रा करने में का प्रिमतदगार होने वाला है चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो वीडियो को लाइक कर दिए और चैनल को सश्क्राइब कर दीजिए और इसके साथ की कमेंट्स में आप जय जगरनाथ जय जगरनाथ जिरूर लिखते हैं जो लिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ट्रेंड से हम जगरनाथ पुरी कैसे पहुंचा جाए। तो भारत के कई सहरों से पुरीत तक के लिए डारेक्ट ट्रेने आती हैं। अगर आपके सहर से पूरी तक के लिए डारेक्ट ट्रेन नहीं है तो आप पूरी से 60 किलोमोटर पहले भॉनिश्र तक आप आ सकते हैं भारत के सभी रिल्वेस्टेशनों से आपको भॉनिश्र के लिए ट्रेने मिल जाएंगी तो भॉनिश्र से इन तीन बस इस्टापों से आपको पूरी तक के लिए बसे बिल जाएगी पहला है कलपना चौक बस इस्टाइड दूसरा है बारा मॉंड़ा बस इस्टाइड और तीश्रा है मास्टर कंटीन बस इस्टाप मैं आपको रिक्मेंड करूंगा कि आप चले जाए कल बुना चौक बस इस्टेंड यहां से आपको सो रुपाइसे डेड़ से रुपाय के बसे मिल जाएंगी एसी और नानेसी डारेक्ट पुरी के लिए अभी बात करते हैं कि फ्लाइट से आप जगनाथ पुरी कैसे पहुच गए है पुरी रिलेवे स्टेशन पर और यहां से हम आटो लेंगे तो दोस्तों हमने यहां से एक आटो बुक कर लिया है जिसने हमें 600 रुपाय लिया है और यह सबमुद्र के किनारे किनारे हमें ले गया जगनाथ पुरी के मंदिर पास जहां हमें होटल पहले से ह रखा था दोस्तो फानली हम पहुच गए हैं जगनाथ पुरी के टेंपल के पास और हम इस समय बिश्टु भवन में अपना रूम लिया है दोस्तों अगर आप मंदिर के आसपास होटल लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं यहां पर मंदिर के आसपास आपको बहुत सारे होटन तक आपको मिल जाएंगे दोस्तों 500 वाला जो आप रूम लेंगे उसकी कंडिशन जदा अच्छी नहीं होगी आप 5000 के आसपास जो रूम लेंगे उसकी अच्छी कंडिशन आपको मिल जाएं तो दोस्तों हम अपना यह पूरी के पश्चिवी द्वार पर हमने विश् रहा हूं दोस्तों इस होटल में आपको नानेशी 1000 से 2000 के बीच में आपको मिल जाएंगे वन बैट या टू डवल बैट और दोस्तों यहां से समुद्र का दूरी है वो लगवा के आफ़ पास चले दोस्तों मैं आपको अपने रूम से मंदिव के नजारे दिखाने चलाएं यह सामने भगवान जगन नात का मंदिव आपको हमदर्फन करा रहे हैं दोस्तों अगर आप रूम पुरी बीच के पास लेना चाहते हैं तो वहां भी ले सकते हैं लेकि यहां की रूम जो होंगे उनके काश्ट काफी महिये होते हैं क्योंकि यहां से बीच जो है आप अपन मनपसंद हिसाब से रूम अपने पचट के अउसार रूम ले सकते हैं तो तो फिरहाल हम आप आपको लेचले हैं मंदिर में आज ही हम दर्सन करेंगे भगवान जगरनात के और कल की ट्रिप हमारे पूरी रहेगी बने शर्क कुरने की वह भी मैं आपको इस वीडियों और हम आप कमें चलेंगे शिंग ड्वार जहां से हम मघवा जगरनाथ के दर्सन के लिए पर्विश्व करेंगे इसमय हम पहुँच चुक है मंदिर के अंदर में पर्स आ ले जाना वर्जित है शिंग द्वार के सामने आपको काई सारी स्वाब मिलेंगे तो आप आप अव वहां ने जाना बूर्जित है। इसलिए हमने यहां के मंदिर के परसर्ग मुवाय यहां लगते हैं, तो हमने अपने मुवायल रखकर हम आप श्रिफ द्वार की बर्पर श्थान कर रहें। तो पूरी द्राम की सबसे अच्छी यहां मिठाई परसिक मिठाई है वो ख्वाजा मिठाई है तो आपने घर के लिए यहां मिठाई ले आ सकते हैं जिसे कास्ट आपको डेड़ से रुपाई से पाम से रुपाई के बीच में मिल जाए तो इस जगे से आप मंदिर सिंग द्वार द्वार हैं तो दोस्तों मैं इस समय आपको पूल में द्वार के दरसंकर आ रहा हूं जिसे शिंग द्वार यहां जाता है इसके लावाज से धर्म द्वार भी कहा जाता है और दोस्तों यह है दच्चिर द्वार जिसे अस्व द्वार भी कहा जाता है तो शिंग द भगवान उसके बाद आपको बीच में व्पाद्रा देवी की मुर्थिस्थापित है। उसके बाद भगवान भल बदो यह बल भद्र की मुर्थिस्थास tutti हैं ओ आप इनको देखकर अपनी मुनूखा मुद्र मांगे दर शॉल के रिए भगवान भी उसके बाद जाएंगे आप पष्वी द्वार और पष्वी द्वार से आप जाएंगे उत्र द्वार कोस देर के बाद आप घुंटे तो आपको हम अलग से आपको वीडियो एक बनाएंगे जिसमें आपको हम पूरी पक्रमा मन्दिक कराएंगे और आपको हम भी दिखाएंगे तो इस समय मैं आपको पूरी पक्रमा करा चुका हूँ मन्दिक के दोस्तों अगर आप मेरे भी ये वीडियो देख रहे हैं तो इस वेज़ जगरनाथ जिरू लेती गया और इस वीडियो को लाइब भी करती है चलिए अब हम बात कर लेते हैं खाने पेने की आप तो को यहां को आपको सो रुपाई से डिरों दो सुर रुपए की बीच में आपको धाली मिल जाएगी इसमें आप भरपीट पोचन कर सकते हैं यहां का जो फेवरिट खाना है वो दाल माहे और चावल दिया जैता है तो आप सुर रुपए देकर ये डाल चावल और शबजी आप भरपूर पोचन कर सकते हैं तो दोस्तों तो अपने रूम से ही हमने पूरी के साइट सीन देखने के लिए ट्रेवल एजेंसी के द्वारा यहीं हमने पैकेज बुक कर लिया है तो दोस्तों कल हम जाने वाले हैं चंदभागा बीच पर और कॉर्णारक मंदित और उसके बाद हम जाएंगे वहां के नंधन काना जू के विजिट करेंगे तो इस पैकेज में कौन कौन सी हम अस्थानों को विजिट करेंगे तो आप पूरा वीडियो आंग तक जुरू दिखिएगा तो दोस्तों हमने एक नान एशी बस लूट पैकेज बुक कर लिया है और जिसमें हमने 300 पर पर परशन चार्ज किया है और हम अ पूरा भनुशर घुमाए जाएगा यानि पूरी के साइट सीन दिखाने ले जाए आएगा तो दोस्तों ऐसे साइट सीन देखते हुए आप पहुंच जाएंगे पहले अपने पॉइंट पर हुए है चंद्रभागा बीच चंद्भागा के विजिखाने के बाद अब हम आ कोणार्क मंदिर संट यह मंदिर एक अपने आप में अलग के तरह का है इस मंदरे में कभी पूझा नहीं होती है दोस्तों इस मंदिर के ध्यास के जाने में आप हमारे चैनल में जाकर आप यह कोणार्क टैंपल कर में अलग से वीडियो लांगा तो उसको आप देख सकते है उसका क्राया और साथ में हम और भी जो अस्थान जाएंगे ने नंदन कारा जू उसका भी चार्ज किया है तो आपको हम यहां के कोणा के मंदिर दिखाने के बाद हमें बहुत जोरतों भूग लगी है तो यहां के सांटी होटल में जाकर आने भोजन किया जिसने हमने आपको लेंग चल रहे हैं लिंगराज मंदिर तो दोस्तों मैंने अपना मुवाइल अपने बस ही पे रख दिया था इतलिए हमको मंदिर के आपके वीव नहीं दिखा पाऊंगा और हम आपको लेंचल रहे हैं अगले पॉइंट की और दोस्तों अब हम पहुंच गया है और यहां के वीव दुखाने के बाद हम हमारा यह आज का लाश्ट पॉइंट हम पहुझ गए नंधनकाना जू दोस्तों यह बहुत ही काफी बड़ा जू है इसके अंदर काफी किस परकार के यहां जानवर और बहुत परकार से पच्छी आपको देखने को मिलेंगे दोस्त यह जू है जो 1080 एकर्ण ने फैला हुआ है इसके साथ ही आप यहां जंगल सवारी भी कर सकते हैं तो दोस्तों यह सभी पॉइंट दिखाने के बाद हम पहुंच रहे हैं पूरी के ओर दोस्तों इस समय जो समय हो चुका है वह आठ पच चुका है तो हम पहुंच गए अपने पूरी मंदिर के पाद जहां हमने होटल अपना लिया था दोस्तों अपने होटल पर अपने कपड़े रूम में चेंज कर लेंगे उसके बाद हम आपको ले चलेंगे पूरी बीच पर जहां आपको हम वहां के नाइट व्यू दिखाएंगे दोस्तों यह है पूरी बीच तो तो इस समय आपको बीच की किनारे समुझ की लहरों का आनद दिवा रहें दिखे क्या लहरे उठ रही हैं और ये सामने आपको जो बीच के शामने यो होटल से दिखाई पड़ रहे हैं तो यहां से समुझ की बीच की आपको मार्केट भी सामने दिखाई पड़ेगी और ये कि होटल से की आपको दिखाई पाई रहे होंगे तो दोस्तों अगले दिन हमने मन मनाया कि हम पुरी के जो साइट सीन है कुछ मंदिर के आसपास के मंदिर है उनके हम विजिट करेंगे तो मैंने अपने रूम से 8 रुपए में एक आटो बुक कर लिया है और हम आपको साइट सीन यहां के पुरी के दिखाने ले चला तो सबसे पहले हम पहुच गए यहां के कुप्त प्रद्दाबन तो यहां काफी सुंदर यह मंदिर बनाया गया है यहां चैतर महापरगों की बहुत बड़ी-ब बड़ी-बृतियां स्थापित किया है तो सामने आपको चैतर महापरगों की बहुत भी विशाल मुर्दवी के दर्संग करिए अब अब को ले चले हैं उमकारवशर्मंदिर तो यह समुद्र के दोनों साइडों पर यह मंदिर इस्थीत है तो आपको सामने इसमें किनारे किनारे आपको मंदिर के उसरे साइट में पहुर्शन होगा तो यहां के आखरी में हम पहुचने वाले हैं तो दोस्तों यहीं से जो जगनात भगवान की यातरा शुरू होती हैं, यहीं से शुरू होती हैं, यह यातरा जाती है मंदिर के पास तक, तो यहां से मंदिर लग वग दो कलूंटा या bitcoin तीप के इसकित करें, तो इसमें हम आप दोस्तों हम आपको अगले दिन यानि कल लेचे लेंगे आपको एक बार फिर यहां पूरी के बीच पर वहां भी दर्सक कराएंगे अगर आप चिलका रेक लिए जाना चाहते हैं अगर आप पत्म हैं तो अगले दिन अपने ट्रेवल एगेंश्चिय के द्वारा बस्बुक कर करके चिलका लिए का बर्मण कर सकते हैं तो दोस्तों इस में हम पहुच गए हैं एक बाप फिर आपको पूरी बीच पर यहां को दर्सक करा रहा हूं और अगर आप यहां उन्ट की सवारी करना चाहते हैं तो आप सवारी कर सकते हैं यहां उन्ट की सवारी के जो चार्ट ल तो दोस्तों हमने चिल्का लेग जाने का विचार नहीं बनाया था इतलिए जिल्का लेग नहीं गया है क्योंकि हम सरी में का पिल्ट अब आज चीजिए हम बात कर लेते हैं कि इतना खर्चा देगा आने वाला है तो पर्शन तीन दीन रुपीच खाने पीने का 3,000 पूरी के साइट सीम देखने के लिए 300 रुपाय पसके कुरार टेंपल जी वा गायट का चार्स एको साट रुपिया अगर आप चिल्का लेग जाने चाते हैं 200 पसका किराया और 3050 रुपाय हो गया बोटिंग का तो इसलिए तरह हो गया 1010 रुपीच तो दू पर्शन का ख पूलो जा रहा है तो 5000 के आसपास आपका खर्च होने वाला है तो इसके लवा अगर आप पूरी टेन पर या फ्लाइट आ रहे हैं तो इसको आप अलग से एड़ का लीजेगा तो यह हो गया बजट प्लांट अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर ऑलो यह हो जापका लगा है तो झाल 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 झाल